Welcome to my channel recipe सब। नमस्कार दोस्तों, तो आज की रेसिपी है मोमोज। तो चलिए इसे बनाते हैं। मोमोज़ बनाने के लिए 2 कप मैदा लें एक बाउल में और इसमें हम लेंगे नमक। यहाँ मैंने आधा छोटा चम्मच नमक लिया है, आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। इन्हें अच्छी तरह से मिला लीजिए आटे में। और आटा गूंथने के लिए मैंने आधा कप पानी का इस्तेमाल किया है। पानी को पहले थोड़ा थोड़ा डालें और पूरे आटे में अच्छी तरह से मिक्स करें। मसलते हुए मिक्स करना है आटे में ताकि बिल्कुल ब्रेड क्रम्स जैसा ये बनता जाए। आप जैसा देख रहे हैं ना, मैं मिला रही हूँ, बिल्कुल वैसे ही करना है और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मिलाते जाइए। इसका एक स्टिफ डो बनाना है। बहुत अच्छा मोमोज़ बनाने के लिए सबसे बड़ा रोल होता है इसके डो का, यानी इसके आटे का। जितना अच्छा आटा आप तैयार करेंगे उतना ही अच्छा आपका मोमोज़ तैयार होगा, क्योंकि मोमोज़ की स्टफिंग तो बहुत तरह की होती है। Veg momos, chicken momos, mutton momos, paneer momos और भी बहुत तरह की होती है। लेकिन इसका जो बेस होता है ना, इसका डो होता है। यदि आपको स्टफिंग का अच्छा फ्लेवर चाहिए तो इसका डो परफेक्ट गुथा होना चाहिए और इसकी जो रोटियां होती हैं जिसमें हम स्टफिंग करते हैं वो परफेक्ट बेला होना चाहिए, बिल्कुल बारीक। तो उसका आटा भी हमें उसी तरह से तैयार करना पड़ता है कि ताकि हम मोमोज़ का जो रोटी होता है बिल्कुल पतला बेल सके और टूटे ना ये बीच में से, और इसकी स्टफिंग भी आसानी से हो सके। और 2 कप मैदा में मैंने आधा कप प्लस 2 बड़े चम्मच पानी का इस्तेमाल किया है और बहुत बढ़िया आटा गूंथ कर तैयार हो गया है। आटे को 1 से 1.5 मिनट तक गूंथने के बाद इसमें हम 1 छोटा चम्मच तेल मिलाएंगे ऊपर से और फिर से हम आटा गूंथेंगे करीब आधा मिनट के लिए। इसको अच्छी तरह से मसलते हुए गूंथें। और हमने फर्स्ट राउंड आटा गूंथ लिया है। अब इसे हम ढककर 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे एक तरफ। और जब तक आटा रेस्ट कर रहा है तब तक हम इसकी स्टफिंग तैयार करेंगे। 2 कप पत्ता गोभी कद्दूकस किया हुआ, 1 कप प्याज बिल्कुल बारीक कटा हुआ, 1 कप गाजर कद्दूकस किया हुआ, 1 कप शिमला मिर्च बारीक कटी हुई और 1 छोटा चम्मच नमक डालें इसमें। और इन्हें हाथों से मसलें, हल्के हाथों से दबा दबा के थोड़ा मसल दें। नमक डालने से सब्जियां जो होती हैं अपना पानी थोड़ा छोड़ देती हैं और जब हम थोड़ा मसल लेते हैं तो ये काम थोड़ा जल्दी हो जाता है।
और देखिए हमने मसल दिया है, पानी भी अलग हो गया है। अब इसे हम छान लेंगे। एक कोई कपड़ा ले लें कॉटन का या चीज क्लॉथ है उसे लें और उसमें रख कर इसे हम पानी अलग कर लेंगे सब्जियों से। दोस्तों इसका जो पानी होता है बहुत ही अच्छा है, इसे फेंके ना। इस पानी से आप आटा गूंथकर पराठा या पूरी तैयार कर सकते हैं, तो इस पानी को फेंकने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। अब जो हमने सब्जियों को पानी निकाल लिया है तो बिल्कुल ही ड्राई हो गया है। एक बाउल में लें। अब इसमें हम मिलाएंगे मसाले। धनिया पत्ती बारीक कटी हुई, और ध्यान रखें धनिया पत्ती में पानी ना रहे। 1 छोटा चम्मच अदरक कद्दूकस किया हुआ, लहसुन 1.5 छोटा चम्मच डालेंगे कद्दूकस करके, और आधा छोटा चम्मच डालें इसमें शक्कर। और इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने इसमें डाला है 2 छोटे चम्मच ग्रीन चिली सॉस। इससे आपका जो स्टफिंग है बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। अगर ग्रीन चिली सॉस नहीं है तो आप हरी मिर्च बारीक काट कर ले लें और थोड़ा सा विनेगर या नींबू का जूस ले लें। और इसमें 1 छोटा चम्मच तेल मिलाएं और 1/4 छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। इन सबको अच्छी तरह से मिला लें और ये आपकी तैयार हो गई स्टफिंग। एक तरफ रख दें। अब जब हमने जो आटा गूंथ कर रखा था, अब इसको दोबारा हम गूंथेंगे। इसे फिर से 1 से 1.5 मिनट तक हम गूंथेंगे। बिल्कुल इसे स्ट्रेच करते हुए इस तरह से गूंथें। इसे जितना हम गूंथेंगे उतना ही इस आटे में लचीलापन आएगा, बिल्कुल रबड़ के जैसा इसमें खिंचाव पैदा होगा और वो बहुत ही अच्छा रहेगा हमारे मोमोज के लिए। अब 1 से 1.5 मिनट गूंथने के बाद इसकी छोटी छोटी लोइयां बना लें। बिल्कुल जैसे पानी पूरी की हम लोइयां बनाते हैं ना, छोटी छोटी पूरियां, बिल्कुल उसी के बराबर लें। थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करें और इसमें इसको बेलें। यदि हम सूखा आटा डस्ट नहीं करेंगे तो ये हमारे बेलन में चिपक जाएगा, फट जाएगा, अच्छी तरह से हम बेल नहीं सकते। इसलिए सूखा आटा डस्ट करना जरूरी है। हल्का हल्का डस्ट करें, बहुत ज़्यादा नहीं। पूरी को एक बराबर बेलें और किनारे अलग से हम थोड़ा बेलेंगे, थोड़ा पतला कर लेंगे। आप देख रहे हैं ना, मैंने इसको साइड साइड में हल्के हल्के इसको बेल लिया है। बहुत घिसना नहीं है, हल्के हाथों से ही इसको बनाना है। और ये लीजिए हमारी बहुत ही पतली पूरी तैयार हो गई। आप देख रहे हैं कितनी लचीलापन है इसमें। और अब इसकी स्टफिंग करेंगे। स्टफिंग करने के लिए हाथ पर इसे, उंगलियों पर इस तरह से लगाएं पूरी को। अब देखिए इस तरह से फोल्ड हो सके, यानी आप उसको मूव कर सके अच्छी तरह से, इस तरह से इसको सेट करना है। इसमें स्टफिंग लें 2 बड़े चम्मच। इसकी स्टफिंग भरपूर मात्रा में करिए, अच्छी तरह से भर के, और इसको क्लोज करेंगे इस तरह से। इसमें हमारे दोनों हाथों का जो थंब और इंडेक्स फिंगर है ना, इसी का काम लेना है। और इस तरह से प्लीट्स लगाते जाएं, एक तरफ से पकड़ते हुए।
मैंने इसमें बहुत ही स्लोली बताया है कि कैसे इसको क्लोज करना है, आप इसे ध्यान से देखें तो बहुत अच्छी तरह से आपको समझ में आ जाएगा। अंगूठे से मसालों को दबाते जाएं और बाहर से प्लीट्स लगाते जाएं और इकट्ठा करते जाएं सारे प्लीट्स को एक जगह। वैसे ये वीडियो थोड़ा बड़ा हो गया है क्योंकि इसमें मैंने बहुत ही स्लोली एक्सप्लेन किया है, इसको क्लोज करने का तरीका बताया है इसमें, तो प्लीज़ आप इसको बुरा ना माने, मैंने आपके लिए ही किया है। यदि आपको ऑलरेडी आता है तो बहुत अच्छी बात है, यदि नहीं आता है तो आप इस तरीके से बहुत आसानी से सीख सकते हैं। और हमारा मोमो तैयार हो गया है। इसी तरह से सारे मोमोज को बनाकर रख लें। इसे स्टीम करने के लिए आपके पास स्टीमर है तो उसे ले लें, या कोई छन्नी हो तो उसे ले लें। ये मेरे पास स्टीमर है तो मैंने इसको ग्रीस कर लिया है तेल से और इसमें मैंने मोमोज को रख दिया है। मोमोज के बीच में हल्का गैप रखें, चिपका कर ना रखें, नहीं तो आपस में चिपक कर टूट जाएंगे। और इसे आप 20 से 25 मिनट तक स्टीम करने दें। पहले आंच को तेज रखें, उसके बाद 2-3 मिनट के बाद इसको धीमा करके स्टीम करें 25 मिनट तक, ताकि ये अच्छी तरह से स्टीम होगा। मैदा है, अच्छी तरह से पकना चाहिए। हमने जहाँ इसको ट्विस्ट किया है वो थोड़ा मोटा ही होता है, चाहे हम कितना भी पतला कर लें तो उसको टाइम लगता है स्टीम होने में। और हमारा मोमोज तैयार है, आप देख रहे हैं कितना सुंदर दिख रहा है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंस है और इसके अंदर की सब्जियां भी दिखाई दे रही हैं। बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए मोमोज, परफेक्ट मोमोज ऐसा ही होता है। इसे आप भी बनाएं और इसे गर्मा गर्म मोमोज की चटनी के साथ सर्व करें। मोमोज की चटनी की रेसिपी मैंने पिछले वीडियो में बताया है, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं या मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। दोस्तों, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें, share करें और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Thank you, bye bye.